मैं आपको एक बात शेर करना चाहूंगी कि बेट द्वार का कैसे पूरा बेट शरीफ बना है और शौर्ट में बताऊंगी कि वहाँ के लोकल मुस्लिम असोशियेशन ने इंटरनेशनल मुस्लिम असोशियेशन को पत्र लिखा कि आप इसको बेट शरीफ का दरजा दीजिये और अभी कुछ महीनों पहले ही साओदी से उनका एक मौलाना और बाकी के जो अधिकारी थे वो निरक्षन करने बेट में आये थे जब आप पहले तो एना कॉंसेट समझेए दरगा अलग होती है, मस्जिद अलग होती है दरगा व्यक्ति विशेश पे होती है, मस्जिद उनके भगवान की ही होती है तो वहाँ पे जब शरीफ का दरजा तब मिलता है जब आप उस पे सौ से जादा दरगाय हो जाती है जब अगर बेट द्वार का बेट शरीफ बन जाएगा अभी 100 नहीं हुई है कुछ एक आकड़े कम है इसलिए वो काम अठका हुआ है आप सोचिएगा समझेगा कि जैसे अजमेर शरीफ बन गया एक लिए दुनिया भर के मुसल्मान वहां जा रहे हैं कबजा कर लिया है और वहां पर बहुत बड़ा आतंकी अड़ा बन चुका है अजमेर उसी तरह से जिस दिन बेट द्वारका को बेट शरीफ का दरजा मिलेगा तो आप गुजरातियों सोच लेना कि बहुत बड़ी क्रॉस लगने वाली है आपके अपने प्रवास पर अपने भगवान के मंदिर जाने के लिए और महां पे सिर्फ जियादी जियादी जालीदा तोपी में दिखेंगे और आपका जो कृष्ण बगवान आज हम जैश्री कृष्ण तो करते हैं पर अपनी कृष्ण नगरी को हम नहीं बचा पा रहे हैं तो हम उसी कृष्ण नगरी में जाने के लिए मुझे लगता है कि दस्देक वर्षों में तो आपको लिटरली वीज रहे हैं बहुत प्रहतन कर रहे हैं फाइले तयार करते हैं एक छोटी टेबल क्लर्क की सैकंड क्लास ऐसर की टेबल ते लेके Mexique एम तक धक्कों पे धक्के खा रहे है पेट्रोल इतना खर्च कर रहे है जूते अपने घिस रहे है मगर कार्य नहीं हो रहा है मेरे आखो देखा मैं आपको बात बताती हूँ कि revenue minister की और R&B department के minister की second class officer नहीं सुनता है वो मेरे सामने phone पे order देता है कि यावेद दर्गा पर action लो वो action नहीं लेता और यहीं राजपोर्ट में chief engineer बैठा है वो मनी मंदिर मोर्भी का वो chief engineer land grabbing का मुकदमा दाखल करने से डर रहा है और वो मंत्रियों की भी नहीं सुन रहा है अब आप बताओ इसमें किसको हम दोश दे तो problem यह है कि अभी जित्ती संख्या यहां बैठी है क्या उत्ती संख्या मेरे साथ अभी इसी वक्त आज की रात ही अमावस की पूरी रात मेरे साथ धरना देने के लिए तयार है मोर्भी चलोंगे अभी मैं सबसे आगे चलूँगे पूरी रात धरना देने को तयार हो देखे आप है ना सब चीजे सरकारों पर नहीं छोड़ सकते हैं हिंदू जब तक एकत्रित होकर हिंदू आंदोलन नहीं करेगा और हिंदू अपनी संखिया अपने आंदोलन में नहीं दिखाएगा तब तक तो मा भी उस बच्चे की नहीं सुनती जो रोता नहीं है तब जाके मा उसको दूद पिलाती है तो आपको ऐसा लगता है कि आपके बिना चिल्ला है ये बहरे लोग आपकी सुनेंगे नहीं सुनेंगे इसलिए एकत्रित होकर सामुई कांदोलन करो और उसको जनता का मुद्दा बनाओ पाटी का मुद्दा मत बनाओ पक्ष का मुद्दा मत बनाओ जाती का मुद्दा मत बनाओ जनता का मुद्दा बनाओ हिंदू समाज का मुद्दा बनाओ